प्रजेक्त पुरा हो जाने के बाद ही हम सब यह रहा मेरा विजिटिंग कार्ड एसी रूम में आराम से बैटकर सड़के और बिल्डिंग्स बनाने की बजाए जिस जगे पर हम केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते हो मेरे अंदर जरा भी शराफत और सेंशीलता नहीं है अगर तुम मुझसे भीड़े तो तुम्हें मार पीट के हास्पिटल पहुचाने की बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलोग तो पोड़ा बहुत अरिल लगा की नहीं लगा कि टेक चैर करेंगे कार्ड दिया उनका विजिटिंग अगया है कौन है बे तो जिसे तुने कार्ड दिया उनका विजिटिंग कार्ड हूँ जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाया और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज्जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यूवराज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है झाल मुझे तेरी आँखों में डर नजर आ रहा है टेक केर इसके आने पर भगवान खुद बैंट बजब आएंगे वो बादल उपर लिखकर मेरी पोती को यह रविचे जा बिजबी की तरह पुरी आस्मान में चमकेगा तुफान की तरह आस्मान शीर करा हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है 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 हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है है हुआ है हुआ है हुआ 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 है हमारा आश्रवाद तुहारे साथ है अरे तू लाएगिया तू लाएगिया पहन बजारे पहन बजो जटी नमस्ते है बहल गारी तो बड़ी अच्छी चलाते हो और दू हैंसम भी बहुत हो थांक यू आलाइक यू आटिटूड देखो वो कितना हैंसम है तादी हाई आरे हाई हाई अंकल ये क्या हाई अंटी हाई तुम अकेरे आये हो दापाजी गहाँ है यहीं तो है आरे वो रहा देखो ना मेरे पती को बिलकुल राज कुमार लग रहा है अपनी बंदी के सामने हीरोगिरी दिखा रहा है क्या रहे क्या हीरोगिरी दिखाऊंगा मैं अरे तूने मुझे आते हुए रास्ते में और गाड़ी से दख्का दे दिया, मैं चिला कर आ कि रुख जा रुख जा रुख जा लेकिन तुन्हें सुना ली नहीं, देख मुझे कितनी छोट लगी है, मैं क्या करूं। संसूर जी आप भी देखिए जब गिरा तो इतनी जोर से बत्तक लगा मुझे आप भी देखिए यहाँ पर चोट लगी है देखिए बाबा कितनी चोट लगी है अंकल कम सखाम आप तो देख लीजिया ना इससे तो मेरी सॉली विजद की धच्छी और दी पथा नहीं कब सुद्रेगा मैं मैं चलिए आप अंदर चलिए कि आकर मुझे बाम लगा से आप अंदर तो चलिए भीजवात आप हाई क्या हाल होगा ना चायत पूछी ना काफी पूछी मैं तुछ से नहीं पूछ रहा है समझ गया आगे बोलो आया नाम तो सुना होगा ना बहुत इस लड़कियों ने दिल पे मेरे नाम का टाटू बनाया या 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 पर तुमने अपना नाम नहीं बताया सरसों का साग ओहो क्या किया रहे यो तुम वेज़िटेरियन हो खाने के लिए वेज़िटेरियन हो तो सिर्पे चड़े तो खिलाना भी आता है अगर इस लड़की का बैन नहीं बचाए तो मेरा नाम भी आया नहीं कि बस पहुत क्यूं उजों पीछे से भटी हुई साड़ी है लेकिन अच्छी लग रही है तु क्यों टितली बना हुआ है अजिए वह वह महान आए हुए है ना उन्हें चाय काफी देनी है या नहीं जाओ ना अने परे अरे मोझे लगा तू उसे देखर तितली की तरह पड़ा रहा है कैसी लगी बहु आपके बहुत बनकर चले हैं से सही लग रही थी यार देखो अगर तुम किसी हांसम लगे से श और हम लोगों को उसके पीछे CID बनकर घूमना पड़ेगा अगर किसी ठीचा क्लड़के से शादी करते हैं तो उसकी रानी बनकर रहेंगे और वो हमारे आगे पीछे जोरू का गुलाम बनकर घूमेंगे अरे वो देख तेरा होने वाला पती किसी और के नेटवर्क को फोलो कर रहा है कुछ लड़किया पॉप सौंग की तरह होती हैं जिने हम सुनकर भूल जाते हैं कुछ लड़किया रैप सौंग की तरह होती हैं जिने सुनते सुनते भूल जाते हैं लेकिन आपको तो हम कभी क अब ही सुनते हैं अलका यागनी की तरह पर याद हमेशा रहे जाती है वह तो बहुत प्लॉट कर रहा है उससे बोलो उसे बॉर में जाए भाई डायलोग सही से बोला ना मेने मूँ बन करो और पीछे देख जैसा क्यारा वैसा करते जांग है मेरा पीछा क्यों करें थूम नाम नहीं बताया तुमने नाम नहीं बताया न तुमने क्यों बताता हु अपना नाम बता दो तूप, देखो तो किटना बेश की स्अाइब दर्श तो किटना नहीं जाती है नाम नहीं बताया तो शादी नहीं करेगा अगर नहीं बताया सोल गेला यह पैंघेश कोशे मुझे क्या लेना तुम शादी करो या ना करो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता समझे आया बड़ा अब भाई बाई मुझे बात समझ में आरे है तुने मुझे अमने भीच में फशा कर रखा है सीधा जा कर खोदी बात कर ले ना देख यार, तू पूछेगा तो कोई कुछ नहीं कहेगा, क्यूंकि तुभी दूला है, मैं पूछूँगा तो जूते पड़ेंगे यार, सही बुला, अगर नैना को ये बात पता चली न, तो वो खुश हो जाएगी, शीविल अप्रीशियेट मी, झाल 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 झा आपको गाउं घुमना था, मैं जा रहा हूँ, चलना है क्या? हाँ चलते हैं, यहाँ दाल नहीं गलने वाली, चलो आँ चलिए उपर की पाड़ी से देखेंगे तो हमारा गाउं बहुत ही सुद्ध रहता रगो एक मिनट यहाँ, दूला कौन है, मैं हूँ या तू है तू है मेरे भाई तो सारे लोगों का ध्यान किस पर होना चाहिए तुछ पर ही होना चाहिए तो तू सलमान खंग की तरह डोले शोली दिखा कर क्यों घुम रहा है अगर शादी से पहले तूने अपनी ताकत नहीं दिखाई तो शादी के बाद तेरी बीवी कंट्रोल में रखेगी तुझे अच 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 तूने मेरी आँखे खोल दी अब तू देखता जा बास अब से मैं सिर अंडर्वेर पैंग करी भी होगा तो लग जा कांपि तू एसे का देख रहा है अब अब यह सब क्या पहन रखा है तुने दादी प्रेशन देखो तू आग लगे तेरे ऐसे फैशन को जा पहले जाकर ठांके कपड़े पहन जाए अपनी पल्स चेक करने की उम्रा में हमारी पल्स आपको समझ में नहीं आएंगी रहने है वीजे आप ओर्ड बोर्डर्श ओडर्श ओडर्श और अब मैं थाइस पर काम करने वाला हूँ सो नाइस थाइस ना बहुत नौटी हो मुझे बाद में मिलना अकेले में एक्सेसाइज सिखाने के लिए नौटी हो हुआ है है बेबे लेट्स डू पुशप सी वजे बाद में मिलना कराटे कुंफू सब एक ही बार में सिखा दूँगी ओके बास कहीं का चलो धूके बास पर मैंने क्या किया मैं यहाँ पर आपको अपना गाउं दिखाने के लिए ले आया था लेकिन आप तो ट्रेक्टर चलाते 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 इतनी दूर निकला है साथ रुको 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 बहाँ दाडू का यह अवाँ रे जो कि अग्छा पार को अग्छा दो कभा अग्छा था आपको आपको अग्छाना कहा ना ना दो किसान में हмना, हम बात किसानों को असी तरह मरना है है यह क्या एक है क्या हूं । परता उसे आद्बत ये करनी पड़ती है। मरना हर चीज का हल नहीं है दोस्त। कोई हल सोचना होगा। मेरे पास कुछ पैसे हैं। ये लीजे दादाजी। ये रखेए। मैं आपका सारा कर्ज चुका दूगा। रहने दे बैटा। अरे आप रख लीजे दादाजी। अरे भाईया आप इस साल तो इनका कर्ज चुका देंगे। लेकिन अगले साल फिर से बारिश नहीं हुई तो यहां लटकने के सिवा कोई चारा नहीं बचेगा इनके पास। इस परिशानी का कोई और हल तो पानी। हां भीया, जब हमें बारिश के पानी से फर्क नहीं पड़ेगा। जब इन खेतों में नदी का पानी आ जाएगा, हमारी परिशानी भी दूर हो जाएगी। अगर हमें भरपूर पानी मिले तो हम साल में दो बार फसल उगा सकते हैं। तो फेर हमें लोग लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। किसान सारा कर्ज अपनी कमाई से चुका देगी। वाँ, भरवान। ए, चल उठा, उठी है रंगा दादा। रंगा दादा, आप किस्मत वाले हैं, जो भहिया ने आपकी जान बचा ली। बहिया, यह आपके पैसे, चलते हैं बहिया। पर क्या हो, यह तुम्हें साडी पहनते वे देख रहे थे, तुम परदा बन करके साडी नहीं पहन सकती थी? बिल्कुल सही, ढककन खुला रहेगा तो बिल्जी की क्या गलती है, क्यों शुटा है? बिल्कुल बेशरम कहीं के, बेशरमी की सारी हदिल भार गरते हैं रुज़र सब्सक्राइब इंडियर्स ओ नो, उन्होंने सब देख लिया क्या? आरे तो देखाई होगा ना और तुमने? मैंने कुछ नहीं देखा जी तो उसके लिए बाद में मिलना बाद में? वो क्यों? बदमाश बड़े भोले बन रहे हो चारा भोला? बेबी, मैं क्या भी भोला बन रहा था? बाद में मिलना मुझे चलो रहे तुमसे भी बाद में मिलना चक्कर क्या है? कुछ समझ में नहीं आ रहा है पर टाइम तो बताये हैं यह नहीं? भाईया हाँ बोलो खाना तयार है अब यह आया इस बड़ों के वाज़े ब्यूटी बॉल बहुत अच्छे है बहुत अच्छे है तीन जाल के थी तब के देखो पाद कि फोटो आ उसमें तो किदने खुपशुरह बालिक सी है बहुत अच्छे है बहुत अच्छे आश्या हाँ कुछ वाज़ हम हाँ यह पर बस को ओटे करना आसान नहीं है इस और अचाल वाहा हाथ में ताजे लड़ू और खुद बासी लड़ू हाँ क्या बोला बासी लड़ू और क्या गीता लड़ू खाएगी तो भी खाले यह ले चल्ट सॉड्य सॉड्य पर अब जो, आज़ा, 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 जो, तीन बार उसे मेरा तिल देखा जैसे को तैसा क्या मतलब हम भी उसे छुपकर नहाते हुए देखें क्या थू शर्म हाया है या नहीं लड़का इतना हैंसम है इसलिए मैंने बोला ठीक है तो ही बोल करना क्या है अपने लड़कों से कहेंगे उसे अच्छा सबक सिखाए हजार तो करते तो पांच अजार उपे लेती पांच अजार आप ते मेरी बेहन की आत दिला दी जो मेले में गुम हो गए थी मैं ये काम करूंगा चाहें मुझे जान की बाजी लगानी पड़े ये एक भाई की शपत है तू भी शपत लेता हूँ यहां सो रहा है अभी मज़ा आएगा तो इस वक्त यहां क्या कर रहा है ब्रो मुझे मेरे कमरे में नीन नहीं आ रही थी मैं यहां तेरे पास सो जाओं क्या नहीं नहीं तू मेरे साथ नहीं सो सकता है पूरी रात यहां आमां टांगे मारते फरता है ठीक है तू यहां सो ज आजा मेरे साथ सोजा भाई ए चुपकर सोजा वह देख जिसका मुटा का हुआ ना वही है जाओ ठीक तम जाओ जाओ कहीं मर्दा जाओ पर किसने मारा मुझे बहुत मारा मम्ने पर वाप्र भावुने होसे जल्दी बताओ क्या हुआ हमने उसे बहुत मारा तुम्हें मारा उसे सिर्फ मारा नहीं तोड़कर आज़े क्या मातरा उसको मारा नाच क्यों रहे हो बे बहुत आवाज आ रही है नाचो नाचो वैसे मैं उसे डर क्यों रही थी लगता है इनोने उसे मारा नहीं एक काम दिया था वह भी मन लगा कर नहीं किया मैंने तो ध्यान से देखा था अच्छा सुनो इस बार गलती नहीं होनी चाहिए सुन इस बार गलती नहीं होनी चाहिए इस बार गलती नहीं होनी चाहिए तो यहां है यह भाई भाई अभी तु फिर से आ गया थोड़ा उदर हो जा मैं यही सोजाओंगा मुझे अकले सोने में डब है प्लीज भाई ठीक है सोजा दुबारा वामत आना हुआ है सल सोजा तू भी यही सोजा ना अचे रहने दे ना किला ही सोजाओंगा क्या सिर्दाद है यार वो तेक वहां सो रहा है वो ठेक है आप चाहिए अगर हिमाद है तो मुझे सामने आकर मारू ना अगर मुझे गुसा गया ना तो मैं बहुत रहूंगा तीन दिन तक नहीं उठेगा आपो क्या क्या रहे हो दो भी कितरा दो दिया उसे हमने मुझे भी जल्दी करो ना यह क्या था वो तो सही सलामत घूम रहा है मैं अगर मिझे घूम रहे हैं उसे मेरे सामने जा कर मारो जा मार में आजो अजो जो प्रेइंग क्या खाता है यह बता नहीं यहां क्या कर रहे हैं पर के अंदर मुझे तो ताल में कुछ काला लग रहा है डाल काली नहीं है सार मा कस्ता में स्पेशल डूटी पर हो मैं भी मैं भी यह मुझे दो चलो निकलो पर क्यों सब निकलो स्पेशल ड्यूटी कहां सीखा तुमने महंदी लगा ना आची है ना सूपर गीता कम हीर सिड़ाँ सिड़ाँ क्या हो अधादी सी कितनी अच्छी लगाई है ना इसने दी तू भी लगवाले नहीं रुक लगवाले में दी लगाओ इसे अरे लगाओ यह देख क्यों ने रहा है देख ने रहा है क्या अभी भी नहीं दिखा यह वो फैन बन करना सीड़ी हवा आरे है में देखराब हो रही है यह वो यह लगाँ यह वो यह रही है कर दो कर दो कि आज का दिन आज के दिन का कब से इतजार था मुझे आज आया है तो तकलीफ होगे है अलो अलो क्या है ये सब अंकल बेटी की शादी आपने खुशी-खुशी कर दी और अब आप लोग बच्चों की तरह रोते जा रहे हैं मैंने इसे अपने हाथों से बाला है और अब ये मुझे छोड़ कर जा रही है तो दुख तो होगा ना ऐसे कैसे विदा कर दूँ क्या अंकल आंटी भी तो अपना घर छोड़ के आई थी आपकी ममी भी तो घर छोड़ के आई थी ना ये मत सोचिए कि आपकी बेटी दूर जा रही है तो आपका रिष्टा तूट जाएगा ये सिर्फ इस घर से दूर जा रही है आप लोगों के दिल से नहीं पती के घर में चावल के बरतन को गिरा कर अंदर जाते हुए हर लड़की के मन में एक अजीब सा डर होता है अंकल और इसलिए मुझे लगता है माबाप को उसके अंदर एक आत्म विश्वास भर के देजना चाहिए उसे आशिरवाद देना चाहिए कि वो जिस घर में जा रही है वहां हसते हसते चली जाए बल्कि उन्हें उसे ये समझाना चाहिए कि सहनशीलता सबसे बड़ा गुन है आपकी हिम्मत उसके लिए सबसे बड़ा तौफा होगी आपका आशिरवाद ही इसके परिवार में सुख लाएगा हमेशा खुश रहना मेरी बच्ची सुपब बिल्कुत सही कहा तुमने बेटा भले ही तुम हमसे उम्र में छोटे हो पर तुम्हारी बातों ने हमारे दिल को जीत लिया शब्दी नहीं बचे ये ऐसा पल होता है जब शादी का घर एकदम कुमसम सा हो जाता है पर तुमने हम जैसे माता पिता को आज हमारी जिम्मेदारियों का एहसास करा दिया है मुझे गर्म है तुम्हारे माता पिता पर जिन होने तुम्हें ऐसे संसकार दिये तुम कहां से हो बेटा मेंगलूरू सर ये रहा मेरा काट ओ, NK Constructions सुना है मैंने हमेशा खुश रहो भाया जी जब से आप गाओ गये हैं तब से सहाब को देखिये नपी ही रहे हैं आर्या पहले तुमने कभी नहीं पी फिर आप क्यों पी रहे हो देखिये डाड मैंने आपको पॉमिशन दी थी सिर्फ एक पेक पीने की आपको कहा था लाइट ड्रिंकिंग करना तो आप ताइट होके बैठ गये वो, तुम घर पर नहीं थे तो मैं अकेला पड़ गया था इसलिए पेक पर पेक पीता चला गया ठीक है लोने प्योंगा आई लव यू मैं आई लव यू मैं साइट तुम्हारे अलवा मेरा और कोई नहीं है और आपके बिना मैं भी कुछ नहीं हूँ अब ये नाटक बन कीजिए मैं आ गया हूँ न इसकी क्या जरूरा था बिलकुल नहीं नहीं प्योंगा ठीक है तो आप सो जाएंगे चलिए नहीं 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 प्रजेक्ट प्रजेक्ट अरज प्रजेक्ट मिलता है तो हमारी कम्पनी प्रफाइल से इसको फाइदा होगा पर हाइवे में ज्यादा प्रॉफित है यू तो नो प्रॉफित इन एरपोर्ट हाँ बिरकुल आई सपोट फार एरपोर्ट सार आई दू सर इवन आई हाइवे वाला प्रोजेक्ट बहतर है सर मी टू मी टू सर डिसीजन इस यूर्स प्लीज ठेके कॉल गुद्मॉर्ण जाएवे वाला प्रोजेक्ट बहतर है या एरपोर्ट हम यह डिसकुस कर रहे है की हाइवे प्रोजेक्ट बहतर है या एरपोर्ट आपका क्या कहना है सर डैम यह सर बट जैम क्यों सर्वो करनाटक में केसार है तुगा भद्रा है और एक है हाँ लिंगन मक्की हालमटी हारंगी हेमावती कोदसली वानिविलास सागर शांती सागर बसव सागर रिनुका सागर हरिद्रा राजालक्षमन गोडा कन्वा कद्रा भद्रा सुपह टोटल वहां सत्रा मेजर डैम्स है पर हमारी कमपनी यह डैम बनाए इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि हम गवर्मेंट को एक प्रपोजल भीज़ें बट वाई? लाइफ सेवियर लाइफ सेवियर? फो हूँ? फार्मर्स फार्मर्स? वाई? जब भी हम बड़े बड़े इंवेंटर्स की बात करते हैं तो हवाई जहाँ साटलाइट और बिजली इंवेंट करने वालों की बात होती है लेगिन मेरा मानना है सबसे बड़ा इंवेंशन और उसे इंवेंट करने वाला किसान और उसकी फसल है अगर इंसान का पेट ही नहीं भरा होगा तो इन्वेंशन कैसे करेगा पर हमारी कंपनी को इस प्रोजेक्ट से कोई फाइदा नहीं होगा हाँ मैं समझता हूँ हम बिजनेस कर रहे हैं और पैसा कमाना हमारा मकसद है पर हम हर बिजनेस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हर इनसान जो खाना कहा रहा है वो उन किसानों का करजदार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया तो हम लोग जिन्दा नहीं बचेंगे अगर आजकल हम देखें तो किसान का हल म्यूजियम में नज़र आता है लेकिन जो डाम हम बनाएंगे वो हर उस किसान के जिन्दगी में एक बदलाव लाएगा जो साल में एक बार फसल उगाने के लिए अपनी पूरी जान लगा कर मेहनत करता है इस से उनके खेतों को पूरे साल तक भर पूर पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इस से रिलेटिट सारे डॉकिमन्स रेडी है हेलो जिस जमीन पर हम मलेशन कंपनी के साथ मिलकर केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थी सरकार ने वहां डैम बनाने की पर्मिशन दे दिये अगर उसे रोकने के लिए मैं अपनी पावर का इस्तेमाल करूंगा मीडिया वाले हंगाम घड़ा करतेंगे तो ये मामला तुम ही संभालो ठीक है वह भी होजा पुझे पुरा हो जाने के बाद ही हम सब ये रहा मेरा विजटिंग कार्ड एसी रूम में आराम से बैटकर सडके और बिल्लिंग्स बनाने की बज़ा आए जिस जगे पर हम केमिकल फेक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते हो मेरे अंदर जरा भी शराफत और सेंशीरता नहीं है अगर तुम मुझसे भीड़े तो तुम्हें मार पीट के हास्पिटल पहुंचाने की बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलोग पहुंचा दूंगा थोड़ा बहुत दर लगा की नहीं लगा हाँ, टेक गयार कौन है बे तो जिसे तुने कार्ड दिया उनका विजिटिंग कार्ड हूँ कुलस दुम्हें विजड भाब कुलस लुम्हें लगा ट्र्वापक कार्ड दूम्हें कुलस दुम्हें प्लाव पांटे लग्लाव जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाया और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज्जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यूवराज भी हो सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है कि कि लुवराज भी होता है मुझे तेरी आखो में डर नजर आ रहा है टेक केर अगर मेरी बात नहीं मानी तो बहुत मारूंगी मा.. मैं यह नहीं करूंगी में तेरे पापा की तरे तेरी हर बात नहीं मानने वाली तुझे बैंगलुरू में ही रहना होगा और हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करनी होगी पापा अ.. लक्षमी क्या कराबी है जिके में बताईए ये बच्ची भी तो पिछले दो सालों से अपने माता पिता से दूर होसल में रह रही है न और सुन अगर तो बिना वज़े यहाँ वहाँ शहर में घूमी न तो तेरी टाउंगे तोड़ दूगी लक्षमी जब तक इसका मन यहाँ नहीं लग जाता तब तक हम कुछ दिन पैंगलोरों में ही रह ले आप जाएए यहाँ से आपकी वज़े से यह इतनी भी गड़ गई है ऐसी बात नहीं है मा जी मा पापा प्लीज मुझे अपने साथ ले चलिए है कापा इस्विय्य सर्ट ही हलो हलो श्ष। हुष् ups श्लिंस साइलेंस पार्या, क्या सोच रहे हो बेटा? कुछ नहीं पापा, बस वो डाम प्रोशेक के बारे में सोच रहा था इतना मत सोचा करो बेटा, enjoy your life, it's party time man पापा, मैंने लाइफ में party बाटी बहुत कर ली आपको नहीं लगता कि आप थोड़ा serious हो जाना चाहिए ठीक है अब जाने दू, वैसे तुम तो शादी में गए थे ना? पापा, आरे, अरे, रुको, रुको, सुनो तो सही, वहां कोई लड़की वर्टी भी जो रही पापा, सही time पर बता दूँगा time? हाँ मैंने अपनी पूरी जिंदगी बस काम करने में निकाल दी और इस पीच तुम सारे बच्चे कब बड़े होगे मुझे पता भी नहीं चला इस बात का मुझे कोई दुख नहीं क्योंकि मुझे अच्छी तरह पता था कि जो मैं नजी पाया वो जिंदगी मेरा बेटा जरूर जीएगा अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुमने अपनी जिन्दगी जी लिए हर किसी की जिन्दगी में अपनी खुशियां होती हैं और एपने कम भी होते हैं लेकिन बेटा मैंने जिन्दगी की जो खुशियां मिस की चाहूंगा उन्हें तुम जीओ पापा, हर पिता अपने बेटे से हमेशा कहता है कि पढ़ो और काम करो लेकिन एक आप हैं कि मुझे जिन्दगी जीने के लिए कह रहे हैं पापा, you are the world's best father you are the world's best son क्यों बे, शादी हो गई तो, दोस्त को भूल गया हैं बहुत मज़े कर रहा हैं काई के मज़े, तुझे क्या मता मेरी हाई कैसे हैं भाईया ठीक हूँ भाबी, तांक यू वैसे आप कैसे हैं ठीक हूँ, जी रही हूँ इनकी क्रिपासे क्रिपासे, कितनी जूटी है यह यार सुनना, मुझे तेरी एक हेल्प चाहिए थी तु बोलना क्या चाहिए, मैं अपनी जान दे दूगा तेरे लिए जान नहीं चाहिए, बस गिता का दावर चाहिए I'm sorry यह लो, अभी तो तु मेरे लिए जान देने वाला था ना तु मेरे बीवी को जानता नहीं है, वो दिख्ती बंदी है लेकिन अंदर से एकदम बंदा है क्या? मतलब मैं उसके सुभाव की बात कर रहा था बहुत बड़ी गुंडी है वो यह मत भूल की तु मर्द है यार मर्द? अबे जब से शादी हुई है तब से मैं भूली किया हूँ कि मैं मर्द हूँ अबे क्या बोल रहा है? Come on, be a man भारी आवाज में उसके ओपर चिला काँ आप जाएगी वो? सच्ची? हाँ, आजमा के देख कुशिश करता हूँ है, सुनो क्या है? नहीं कुछ ने चलट, जा यहाँ से तुझे यहाँ पर किस ने बुलाया है, नैना हाँ, बोलो मुझे गीता का नंबर दो किसली है? है, उसकी कॉलर रटुन मुझे चेक करनी है तुमें इसे क्या? तुम बस नंबर दो ठीक है, तू अंदर रखा ले लो अरे भाई, कहां पर यह लगता है? अगर मुझे पहले पता होता न, तो पहले सी भारी आवाज में बात करता हूँ यह होई ना बात यह बेटा तो गया आजकाम से तुमें शादी में मेरे साथ रोमांस करना चाहिए था पर तुम दूसी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहे थे फ्लर्ट? वो क्या होता है बेबी? अच्छा, चूटे मकार कहीं के उसका नंबर चाहिए, दू नंबर नंबर में अपने लिए नहीं भाई के लिए मांगा रहा है अच्छा भाईया अहां कहीं है भाभी आपने इनसे नंबर मांगा क्या नहीं तो अरे ब्रो कहों चले नंबर मिला क्या मिला तो दे ना अरे क्या हुआ या शेट में प्रो उसने मुझे ऐसे पीज़ा जैसे मिक्सी में कहला पीज़े कोई बात यार बीवी नमा रहा है ना उसका हाथ बंता है तुझ पर मैं किसी को नहीं बताऊंगा उसका नंबर देना यार उसने मुझे कई दिनों तक पीटा तेरी वज़े से मैं आज भी पिटा के अभाड में जातू अबे वहां मचा वहां तेरी बीवी है यहां नंबर देना पीज़े मिल सकता समझा क्या करूं मैं यहां तो मेरा बिल्कुल मन नहीं लग रहा है आर्या को कॉल करूं क्या हां लगा की देखते हूं अबे क्या है उसका नंबर देना पीज़े नहीं मैंने पीज यार हां अलो कौन है तुदू ए अरी देना रहे चोड़ना मैं नहीं दे सकता पीज यार किसका फोन था थू थू किया चारू वो कौन है ए लीना तुम्हारा ही नंबर है ना तुमने फोन किया है क्या हूं मैं ही हूं आज तुम्हें प्रियाग कैसे आ गई है वो मुझे तुम्हारी चोटी सी हेल्प चाहिए थी हां ओके मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूं दो गंटे रूको मैं फ्लाइट पकड़कर आता हूं ने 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 ऐसा मत करना मतलग मैं बेंगलूरू में हूं बेंगलूरू में हूं हाई गीता वाट अ सप्राइज मैंने तो सोचा ही नहीं था तुम मुझे फोन करोगी मुझे तो लगा था कि तुम मुझे भूल गई होगी शुक्र है कि तुम्हारे पास मेरा नंबर था मैंन तुम्हारे पास रख नहीं है कार है तुम कहीं जाना चाहती है यह तो बाइक पर चलते हैं यार करार यह तो बात ही नहीं कर रही है यार अच्छा कॉलेज में सब ठीक तो है ना किसी रिष्टेदार के घर पे रुकी हो क्या अच्छा तो पीजी में रुकी हुई हो वो मतलब हॉस्टेल में रुकी हुई हो अरे तुम भी कुछ बोलो ना मैं अकेला ही कबसे बगबग किये जा रहा हूँ लोग सोचेंगे मैं टपोरी हूँ टपोरी मतलब चलो शुकर है कि मूँ तो खोला सवाल पूछने के लिए इस है टपोरी मतलब मैं हूँ ओ अच्छा सुनो हम दोनों आटो में चल सकते हैं हूँ मैंने लोगों को पीछे बैठकर बहुत कुछ करते हुए देखा है पर तुम दोनों तो एकदम चुप-चाप बैठे हो शायद गाना अच्छा नहीं लग रहा है कम आन एंजॉय दे मिजिक या मावबशु किया गाना चला है सुपर न लव थेंकिव मैं ऐसे गाने आप जैसे आशिकों के लिए ही लगाता हूँ ओप दो मैंने कहा अँ हम बढ़ बने रिए deg ek क्यू तब भाए बहन जयसे नहीं लग रहे है क्या बात करिये मैडम इसमें गुस्सा वाली क्या बात है गुस्सा? इस पर गुस्सा भी न करूँ इस वाटा में बैटा ही नहीं चाहिए चल बाद अब जाओ या रुको लूँ लगता है लड़कियों को टाइम पे आना आता ही नहीं है मुझे तो दस बज़े आने को का और खोज अभी तक गायब है मेरे साथ खेल रहा है तू रोक एक मिनट अब मैं समझ गया तू पक्का चीटियों की रानी ही होगी तभी लड़के से इतना दूर भाग रही है अगर मेरा गैस सही है तो तुम्हारा नाम गीता ही होगा अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तो मैं पहले ही बता दूँगा और इस बाइक को मीलो खीच खीच कर मैं अपनी टांगे नहीं तुड़वा सकता प्लीज बैट जाओ अग्सिदेंट भी हो जाए मैं ब्रेक नहीं लगाऊंगा मदर प्रोमिस अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तो मैं पहले ही बता दूँगा इतना तो भरोसा करो यार फ्रेंड? हाँ फ्रेंड ओनली फ्रेंड? फ्रेंड फ्रेंड ओनली फ्रेंड चलो माम तो गई तुम तो ऐसे डर रही हो जैसे बच्चे पहली बार जूले पर बैठने से डरते हैं लोग देखेंगे तो सोचेंगे मैं तुम्हें किड़नाप कर रहा हूं देखो मैं तुम्हें एक इंच भी टच नहीं करूंगा प्लीज आराम से बैठ जाओ अरे यार पहले तो उसने भाव ही नहीं दिया फिर उसने कहा फ्रेंड बाद में बनेगी गल्फरेंड और आखिर में बनेगी वाइफ फिर होगी जंड लाइफ यार तु कुछ भी बकवास करता है चुबे अबे तु इन बीवियों को जानता नहीं है अगर मान लो खाते उड़कर आगया होगा निकाल के खालो ना चुप-चप और जब हम काम से घर वापस आए अगर उन्होंने हमारे कपड़ों पर बाल देख लिया ना तो कोई बारिश नहीं आए कि कोई हवा नहीं आएगी सीथे आंधी तूपान आ जाएगा ये बीविया ना बनाई ही भग कितनी देर से बहुत टाइम हो गया तुससे अच्छा तो दोस्त होगी नहीं सकता थैंक्यू नहीं कि चलता हूँ ख्याल रखना चलता हूँ थैंक्यू बाइबाइबाइबस्ट अब लग आते रहना बेबी बोलो बेबी सुरो देखो तो आसमान कितना अच्छा लग रहा ह हम किसानों के लिए हमारे खेथ हिह हमारी जिंदगी है जो डैम आप यहां बनवा रहे हैं उससे हमारे जिन्दगी फिर से रौशन हो जाएगी आप हमारी जिंदगी में घगवान बनकर आए हमां के अहसान मन्द हैं यह आप कैसी बाते कर रही है यह तो मेरा फर्ज है आपकी तरक्की होगी तो मुझे खुशी होगी मैंने डिसाइड किया है यह पूरा डैम प्रोजेक्ट मेरा बेटा रगू देखेगा और मिनिस्टर बार बार फोन किये जा रहा है बहुत बार फोन कर चुका है भाई आदे बार बात कर ले नहीं तो गरबर हो जाएगी और उसको मैं जवाब क्या दू कि हम उससे पिट कर आए हैं एक एक को देख लेंगे भाई जिनकी वज़े से यह हालत भी है उस डैम प्रोज का काम था लेकिन आज से मेरा काम है तू प्लैन बनाए जल्दे ऐसे अचानक कैसे आना हुआ आने से पहले फोन भी नहीं किया बस बेटी से मिलने कमन हुआ तो आ गया कुछ खास नहीं आप एक बार सेरके फैक्टरी देख लेते तो अच्छा होता तुम हो ना फैक्टरी समालने के लिए जीवा जी साम मंदर ले चलो ठीक है साम पर मंदर क्यों गीता को फोन किया था वह वही है मैं उसे जरा सर्प्राइज देना चाहता हूं साप जी कौन से मंदिर जाना है आरे जो रास्ते में है अए यह तुन्हें क्या किया घूप जए बहले देखता है क्या करेका है टेरा क्या क्रों दृक जाकरा मंदर करता करता दा की नहीं दिखारता है अरे सुनू तुम कहा ही आरे है आए यह जिवा बस चलो जालो जालो हिए फिर्षा मैं बात कर रहां है जिवा जाली अजिवा में आपको कि पार ले कर दो कि अ कि झाल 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 प्रभू क्रिपा करो गीता गीता यह सब क्या है? एक मिनट एक मिनट यह त्योहार है मेला लगा है बहुत अच्छे आर्या, एक फोटो लोना शिरू करो यह प्रभू, यह प्रभू यह प्रभू, यह प्रभू हाथ अटाओ तुम्हें पता है न, मुझे यह सब ब्रकुल पसंद नहीं फिर भी क्या सॉरी, फोन दो मुझे फोटोस डिलीट करो मुझे तो अपना फोन देवे होया नहीं फोन दो मुझे पास मता न, पीछाटो, फोटोस डिलीट कर दो तुम्हारे फोन में यह सब फोटोस कैसे आई कब खीची तुम्हारे फोन में मेरी फोटोस क्यों अज ऐसे खीची थी बस वैसे ही तुम्हें मेरी फोटोस रखी है तुम क्या, तुम उझसे प्यार करने लगे हो? अरे, तुम्हें डोस्ती दोस्ती बोलकर में इवसा धूगा किया है जीट अ, चीटा, तुम जब अब क्यासे लिखा है? तुम ऐसा कैसे क्या सकते हो? दोस्ती दोस्ती कहे इवसा हूँ? कर दो कि अ turtles कर दो कर दोंगों कर दो जाज मुझी तोma टोच युक्तcribe ओ। जाज मुझी निलाए इन फिर ना को मेदी ओूलाए मुझी जाज प डार फ्र दो जाज कि जाज फालाए मुझी को मिदी को लिखान बाट कड़ मी da को मेदी के पोहार एता fever जए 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 झाल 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 गीता गीता तुम घबराओ मत इस दर्की को कुछ नहीं होगा, इसकी फिक्रे तुम मत करो, तुम जाओ, जाकर उन राक्षसे को खतम करो केशो टुम तुम मत जाओ, जाल जाओ, जाल टुम जाओ, जाल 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 है करता है! आहुत आहुताओ कर दो पंगा कर्यों कर्या RICHARD कर्यों कर्यों करदार प्रुट तको सब्सकी एत जो घचे कि ए major में गृमानी जो ये अंदो से लोगा भोगा अंदो से लोगा भोगा प्रुट तको से लोगा कि बाता है... व्यवत् आरें' कि चुचता हुँ खर ढूँ अंच्छा घड नंधु नदी मिन्हां अपने लोगन आकृ टीас ренठा तक हम狂 इल छीवत्त और जब रावण ने सीता को चुआ था तब श्री राम बहा नहीं थे इसी लिए उस दिन रावण जिन्दा बजगिया थे पर आज तूने सीता को राम के सामने चुआ है बड़ रुक जाओ दो के बास तो हो ही तुम और क्या किसी के हत्यारे भी बन जाओगे इस मुवी इस इंकोड़े भी डॉक्टर स्टार शीजो के लॉक्टर स्टार शीजो के लॉक्टर वेल्कम फोन दो था ले हास्टन जाओ ठीक है हाई पापा क्या बात है पापा आज आप थोड़े डिस्टर्ब लग रहे हैं ऐसा कुछ नहीं बेटा पापा क्या बात है आज यूज्वल आज यूशूर बस काम की वज़े से वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ बता दूँगा अच्छा राम मुझे बता रहा था कि तुमने दो दिनों से कुछ भी निखाया है ऐसे क्या बात हो गई बता तो बेटा कुछ नहीं पापा बस थोड़े सी ओफिस के टेंशन है आर यूशूर या भगवान हमें रोज खाना तो देता है पर बीवी ये फैसला करती है कि बिरियानी खानी हैंगी घास फूस इसलिए कभी भी बीवी को नाराज मत करना वाँ सूपब डायलोग्स अगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं अपनी बीवी को कंट्रोल कर पाया ना तो मैं तुम्हें शेर की खाल वाला कोट तोहफे में दे दूँगा अपनी नाराज बीवी को मनाना कैसे है ये मेरे काम की चीज है अगर आप अच्छे से तयार होकर परफ्यूम्स लगाकर जाकर उसे गले लगाकर किस करोगे तो उसका गुस्सा चूम मनतर हो जाएगा अरे वाह क्या एडिया है अरे सुनो क्या है साब मालकिन कहा है अरे वो तो दो साल पहले ही मर गई ना साब अच्छा सेलेरी मिल गई इसलिए तुम्हें मजाग सूज रहा है किया मैं अपनी बीबी की बार में पूछ रहा हूँ वो तो दो घंटे से घर में ही नहीं है ना कहां गई है चछ पर मजाग मजाग करना जड़ा बन करो नहीं तो एक मिनिट मैं घर से भार निकाल दूँगा है हस क्यों रही हो मैं तो पहले से इच बार हूँ ना साब पंच लंच टाइम पर आना बताता हूं तुझे बेबी आज मैं तुम्हें एक प्यारा सा बेबी दूँगा बेबी पर्फ्यूम कैसा लगा अच्छे खुश्बू है ना इसकी तुम यहां हो तो फिर यह कौन है मुझे पता था कि तुम ही हो पता था उसके बाद भी गले लगाया मेरा वो मतलब नहीं था शादी में फेरे मेरे साथ लिए तुमने और मेरे गेर मजुद्गी में यहां रुमांज करते फिरते हो बेबी चिल बेबी वट अनु टॉकिंग मैं तो एक दम तरो ताजा दो हजार उपे का नोट हूँ यह बैल हुए एक हजार के नोट को क्यो छूँँगा सही काना क्या बोलो लग मैं ? अब से लेख लाई हूँ बेटा अरे माजी इन सब की क्या जरूर्थ थी तुम किसानों की भूग का कितना ख्याल रखते हो हम सब के लिए कितनी महनतकर रहे हो तो हम तुमें खाना नहीं खिला सकते क्या बेटा आरे तो सबको खिलाओ ना सबको खिलाओ, सबको खिलाओ लो, बिटालो गीता, मेरी बात मानले आर्या को फोन कर ले कर ले ना गीता आर्या गीता, रोकियो रही हो तुम पापा किस्टा वे ठीक नही है क्या हो अरे बस बस दोस्त, यही रोक दो अर्या, कहां जा रहे हो तुम मैं तो अपने घर जा रहा हूँ क्या, तुम साथ नहीं आओगे मैं आया तो शायद वो गलत सोच लेंगे तुम जाओ न कुछ नहीं सोचेंगे वो तुम तो मेरे दोस्त हो न फिर से इसका दोस्ती का राग शुरू हो गया बोलो हाँ, दोस्त हो, दोस्त-दोस्त, सिर्फ दोस्त अच्छा चल निकल बेटा बाइ पापा, ये सब कैसे हुआ कुछ खास नहीं बेटा बस बीपी लो होने की वज़े से बेहोश हो गया था बेबी, डोन्ट फ्राइ क्राइ, आई नो गीता हाँ, तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे पापा बीमार है वो, दादी मुझे लगा, डोटल का खिला-खिला फेस देखकर इसके पापा एकदम ठीक हो जाएंगे इसलिए मने फोन कर दिया था लुक एट हिम, हाव शाइनिंग अच्छा, पर तुम्हाई कैसे दीदी, क्या मुझ रही है क्या फरक पड़ता है कि वो कैसे आई हो बस आ तो गई है ना पापा, अपने का था न, लो बीपी हुआ है ये कैसे हुआ पिछले कुछ दिनों से जीजा जी बहुत परेशान है जब से बैंगलूरू से आये हैं तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे क्या हुआ पापा, बताईए मुझे दरसल बेटा अउता, डरने की बात नहीं है भाई साथ थोड़ा ठक गए है कुछ दिन आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे अरे, तुम लोगों ने यहां भीड क्यों लगा रखिये क्यों खड़े हो यहाँ पर जाओ, जा कर अपना अपना काम करो ना, जाओ तु जिन्ता मत कर बेटा तु जा बेटा, जा कि आराम कर क्यों ने मेचिना कर दो उसे प्याँ भीड कर दो डाहाँ जा़ूड़ास क्यों जाओा उसा कि क्यों राम यहाँ अ कर दो कि अ तो कर दो कर दो मैं आ है? तुझे यह सब ब्रो तो यह भी नहीं पुछे का कि यह सब कैसे हुआ पत्नी हाइवे पर पती के साथ बाइट पे जा रही थी और किर गई बेचारी कितनी चोट लगी होगी उसे अरे उसे कुछ हुआ होगा तो उसका पती उसे देख लेगा तुम मुझे देखना भाई मेरी तो इस घर में खराब गाड़ी की तरह हो चुकी है तो अभी भी नहीं पूछेगा कि यह सब कैसे हुआ अगर मैंने पूछा तो तो अपनी इज़त बचाने के लिए जूट बोलेगा कि बातरूम में गिर गया है ना मैं तुझे सब सच बताऊंगा तो मता मेरी बीवी ने म मुझे मारा क्या बोल रहा या तो अगले नहीं मारा उसने तो छरिफ मेरा थोबडा भी गाडा आए अरे दिखा तो मेरी नौकरानी ने मारा मुझे इतने बुरे दिन आगे नौकरानी से पिट रहा है तू मैंने उसे अपनी बीवी समझ कर गल्दी से गले लगा लिया अपे तू भी ना गले लगाने के बाद भी पता नहीं चला कि तेरी नौकरानी है या तेरी बीवी है लगा तो था पर मैंने सुचा शायद मेरी बीवी सुधर गई है और उसने भी मुझे गले लगा लिए नहीं नहीं तुझे नहीं सुधरेगा मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ भाबी मैंने जुनाएं कि आपकी नौकरानी बहुत सुन्दर है या अपना पती बड़ा लीजे या अपकी नौकरानी मेरे किताब कहां गई कहा जा रही हो बेंगलूरू जा रही हूँ मैं तुम्हारे पापा तुम्हारे लड़का ढून रहे है मैं उसी से शादी करूँगी जो लड़का पापा को पसंदाएगा वैसे एक बात कहूँ आपसे आप अपने लिए भी एक लड़का ढून लो बतमाश बाइब बाइब तुम्हारे तो एक्जाम्स है ना हॉस्टल में पढ़ाई करने के बजाए तुम मुझे या मंदिर में क्यों लेकर आई हो ओहो इतना भी नहीं पता तुम्हें एक्जाम में पास होने के लिए भगवान को तुम मनाना ही पड़ेगा ना हुआ? हुआ कर तुम में पता कर माना ही आई है ना हुआ यह अब एक और मंदिर बस यह आखरी है चलो तुम ठक गई हो? अब ए तुम रोकियो रही है, मुझ में ये सीचा चड़ने की हिबत तरही है, मैं फेलो जाओंगी, मेरी प्राथना खुरी नहीं, मैं फेलो जाओंगी बिदे, मैं फेलो जांगी, मैं फेलो, झांगी, एक इता ये देखो, पूरे मन से भगवान को याद करो, ये दिया बूझना नहीं चाहिए, क्यों? तुम प्रा रंथना तो करो, मैं बताता हूँ, प्लीज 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 अरे यह नहीं बुजा किसा सरस्वादी देवी की पुजा करने से कलाम सांटिस्स नहीं बना लक्षमी माता की पुजा करने से अमवानी अमीर नहीं सब कुछ भगवान पर छोड़ देंगे तो वो बेचारा कितना कुछ करेगा हम बिना कोई कोशिश करें भगवान पर सब कुछ छोड़ दे तो क्या भगवान भी हमें वो चीज देगा देखो गिता तुम पढ़ो जितना आता है उतने में एक्जाम लिख दो फिर बागी सब भगवान पर छोड़ दो मुझे होस्टिल जा रहा है लेकिन क्यों? जल्दी से होस्टिल ले चलो क्या हुआ गिता? मैंने कुछ गलत कह दिया क्या? ओहो क्या हुआ अज उन मिस्टर शंकर कोर्ट ने नोटिस बेजाए आपको अरेस्ट किया जाता है इतने भोले बनने का नाडख मत करो इस जगा पर केमिकल फैक्टरी बनाने के लिए तुमने इन किसानों की जमीन को हत्याने का प्लैन बनाया तुम्हारी ही कमपनी की साइन की हुई फाइल है मेरे पास तुम्हारी चाल थी तुमने किसानों की जिन्दगी बर्बाद कर दी है साब जी हमें लगा आप हमारे भगवान है आप हम सब की जिन्दगी बचाने आए है इसलिए आप पर विश्वास करके ये सारी जमीन आपको दे दी एक बार भी हमने नहीं सोचा लेकिन आपने हमारे साथ धोखा किया है जेस विट्टी के हमारे पुरवज उने पूझा की जो जमीन हमें अपनी चान से भी प्यारी आपने हमें पानी और हरी जमीन का सपना दिखाया आपने हमारे जिन्दगी बर्बाद की आप कभी सुखी नहीं रहोगे बर्बाद हो जाओगे जैसे हम बर्बाद हो रहे हैं तुम भी हो जाओगे तुम्हारा कभी बना नहीं होगा आपने हमें रहे जाद कर दो जा currents की लिड़ो मोडे में उन पिझा झाल झाल उनल खरो उकि छाल औरका है प्राइब प्रुक्र उनल टको जको जड़ा तर्ज़ा कि छो प्राइब जे से आड़ा झालए तो हुईंध। हुई कर अदिए झालए़ यालाए झाल इयाएए! तराएए! मरो! कर दो Oh कर दो चल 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 आगे चल सिदे चल चल क्या किया इसने हे हे ए ए क्या किया दुने साच बता ये कुछ नहीं बोलेंगे सार इन्होंने साप के साथ दोखा किया है दोखे बाज आई ये इनसान मैं आपको बताता हूँ सच्चाई क्या है दरसल हुआ क्या है बोल क्या ये सच है बोल बता हमें सच क्या है पैसो के लाज़च में मुस्से गवती हो गई मैंने पुलिस और उस वकिल का साथ दिया मुझे माफ कर दीजिये अरे पापी लुचाओ लुचाएए मत मुसे अगर पैसे ही कमाने हैं न तो मेरे पापा का बिजनस बहुत बड़ा है सिर्फ किसानों की भलाई करने के लिए ताकि पूरे साल फसल उगाने में उन्हें पानी की कमी महसूस ना हो ये डैम बनाने के लिए तयार हो गए बिना प्रॉफिट की परवा किये उन्होंने अपना पैसा इसमें लगा है आप लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए आपकी खोई हुई जमीन की भरपाई करने के लिए जिस इनसान ने अपनी जमीन भी आपके नाम कर दी वो महान इंसान मेरे पापा है और आप लोग इन्हें धोके बास कह रहे थे ना ये आप लोगों के साथ कभी धोका नहीं करेंगे अरे ये तो आपके लिए अपनी जान भी दे देंगे चाहे इन्हें कितनी भी बेजज़ती बरदाश्ट क्यों न करनी पड़े अपनी आखरी सास तक किसानों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे अमीर होने के बावजूद मेहनत का मोल समझने वाले देवता जैसे इनसान मेरे पापा है एड़ोकेट को लकर्णी को फोन करो इन लेगल इशुस को वही हैंडल करेंगे हमारे जैसी कंपनीज के लिए इस तरह की लीगल प्रॉब्लम्स फेस करना तो आम बात है सा मेरा फोन दिसकनेक किया अभी बताती हूँ हम इस तरह का डान प्रॉजेक्ट पहली पर बना रहे हैं पर हमने किसानों से उनकी जमीन लेगली खरीदी थी फिर समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें प्रॉब्लम क्या है मेरे ख्याल से इसके पीछे किसी मिनिस्टर का हथ लगता है अब हम राजनीती के बारे में बात ना करें तो ही अच्छा है फिलाल हमारा ध्यार इस तरह के सब्सक्राइब करना चाहिए कि हम अपने इस काम को कैसे पूछ जोगी नहीं कि बात क्या ये प्रॉजेक्ट हमारी कमपनी के लिए बहुत प्रस्टीजिस है बहुत करते करते फोन कर दिया अभी बताती हूँ इस तरह का कोई डाम का प्रॉजेक्ट हम लोग पहली बार ही बना रहे है पर हमें ये प्रॉजेक्ट बहुत चल पुरा करना हूँ आ रहे हो पापा, फोन उठालो सॉरी, सॉरी क्या बात है? चिल्ला क्यों रहे हो तुम? अच्छा ठीक है, क्या बात है? मैं हास्टल में हूँ, यहां आ जाओ जल्दी आओ आने दो उसे मैं बताती हूँ हाँ क्या है? अरे हलो, हलो, हलो मैं हूँ बेटा पापा अब अगर तुम इस वक्त बिजी हो तो मैं बात में फोन करूँ बात क्या है पापा? कुछ खास नहीं बेटा बात यह है कि हम तुम्हारी शादी अपने ही खास रिष्टेदार से करना चाह रहे हैं मैंने तुमसे तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था कुछ बोल नहीं रही बेटा पापा शादी अगर तुम्हारी मर्जी हो तो ही पापा, मुझे थोड़ा सोचने के लिए वक्त दीजिए मैं हको फोन करते हूँ ठीक है बेटा, अच्छी बात उसे थोड़ा सोचने के लिए वक्त जाहिए मैं उससे बात कर लूगा ठीक है भाई साब अच्छी बात है विशू क्या बात है इतने गुसे में क्यों पूछ रहे हो अब क्या कहे दिया मैंने, इतना ही पुछनों क्यों बुलाया है कुछ नहीं क्या कुछ नहीं मैं पापा के साथ एक जरूरी मीटिंग में था उसे छोड़ कर आ रहा हूँ मैं अच्छा, तो तुम्हारे पापा मुझ से जादा इंपोर्टन्ट हो गए ए क्या बकवास कर रही हो, तुम्हारे पापा इंपोर्टन्ट हो सकते है वैसे मेरे पापा मेरे लिए इंपोर्टन्ट है देखो, मेरे पापा के बार में कुछ मत बोलो तुम्हारे पापा अलग है, मेरे पापा अलग है पागलो जैसी बाते करती हो तुम मैं पागलो जैसी बाते कर रही हूँ तुम मुझे पागल कह रहे हो ठीक है, भूल जा, मैं आ गया हो न, क्या बात है बोलो ऐसे ही ऐसे ही मतलब? ऐसे ही मतलब, ऐसे ही तुमने मुझे बिना वज़े यहां बुलाया है क्या? अब बताओ न, बात क्या है? पाती है कि, मैं घर जा रही हूँ क्यों? उन्हें लड़का डूण लिया है इसी लिए तो तुमने हां कह दिया क्यों? हां नहीं बोलनी चाहिए थी तुम हां कैसे कह सकती हो? अपने पापा की पसंद तो मैं ना कैसे कर दूँ तुम कौन होते हो मुझे ये बताने वाले कि मुझे क्या करना चाहिए? हां? मैं कौन हो? जब तुम्हारा यहां कोई नहीं था तब तुम्हारा जिसने साथ दिया था न वो हूँ मैं, अपने दिल से पूछ कर देखो तुम्हें जहां कहीं जाना था तुम्हारा खैल रखने जो आया था ना, जिसकी मत मारी गई थी, वो हूँ मैं, सही कह रहे यो, मैं कौन हूँ हमारे बीच बस दोस्ती थी, और कुछ नहीं देखो गीता, तुम कोई बच्ची नहीं हूँ, मैं और तुम दोनों जानते हैं हमारे बीच क्या था हम दोनों के बीच, क्या है बोलो, बताओ क्या है तो क्या, हम दोस्त नहीं है लो, फिर से शुरू हो गया दोस्ती का नाटक, तुमने मुझे दोस्ती के नाम पे धोका दिया, तुम दो के बाज हो, यो आना चीटा एई, इंसल्ट करोगी मेरी, मजाब उड़ाओगे मेरा, परिशान करना है मुझे मुझे पता है, उस दिन जब बाइक पे मैंने तुम्हारे कंधे पर हाथ रखा था और एगजाम आल के बाहर सबके सामने तुम्हे गले लगाया था, इसलिए तुम्हें आ बहुर रही हो ना ठीक कह रही हो ना मैं, जी, मुझे नहीं पता था कि तुमारी सोच इतनी छोटी है बस छोटी सोच मेरी नहीं तुम्हारी है मेरे दिल में कुछ और और जुबान पे कुछ और ऐसा नहीं है मेरे दिल की बात तुम अब सुनो मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ I love you शौक लग या इतनी हैरान मत हो I love you बोलने के बस दस सेकंड बात मैं तुम से ये कह रहा हूँ कि मुझे तुम बिलकुल पसंद नहीं हो Yes, yes, I hate you I hate you क्योंकि जानती हो तुम जैसी पागल लटकी के साथ रहा ना तो मैं भी पागल हो जाओंगा भगवान का शुकर है कि मैं बज गया जो तुम से शादी करेगा ना जिन्दगी बरबाद हो जाएगी उसकी एए, क्या कहा, बरबाद तुम्हारी तना कोई एरा गेरा नहीं होगा बहुत खास होगा अच्छा, ठीक मेरे पापा मेरी शादी किसी राजकुमार से करेंगे देखते हैं, कि तुम कितना खुश रह पाती हो उस राजकुमार से शादी करके जितनी खुशी तुम्हें राजकुमारी बना कर मैं देने वाला था उतना कोई और नहीं दे सकता तुम भी देख लोगी पापा हाँ, बोलो बेटा मैं शादी के लिए तयार हूँ तुम तयार हो? पर तुमने तो सोचनी के लिए वक्त महागा था मैं यह सोचने के बाद ही बोल रही हूँ पापा मैं शादी के लिए तयार हूँ बेठा तुने अच्छी तरह से सोच लिया है ना, तु तयार है ना? हाँ पापा, मैं तयार हूँ अच्छी बात है मैं घर आ रही हूँ हाँ ठीक है, गड़ी भेज़ देता हूँ जोती गीता ने शाधी के लिए हाँ कर दी है तु गर्दी कर रही है, गुस्से में लिया हुआ फैसला कभी ठीक नहीं होता, तो बात में पच्टाएगी आर्या से अच्छा लडगा तुझे चिंदगी में कभी नहीं मिलेगा देख, मुझे पता है कि तु आर्या से प्यार करती है और जिससे तु प्यार करती है, उससे दूर जाके तुझे कुछ भी हासल नहीं होगा, गीता गीता, अपने इस एगो के चकर में न, तेरे दिल में चुआ रहे है, केरे प्यार है, उसे मत मार प्लीज गीता, मत चा यार, गीता मैं अपने पापा की मर्जी से ही शादी करूगी, उनकी खिलाफ नहीं गीता, गीता आजा बेटा, पापा, आजा बेटा मैं ठाक कही हूँ, थोड़ी देर आराम कर लूँ अच्छे बात है, जाओ सहाब, हाँ क्या हूँ, आ, आर्या, वो कौन है जी सहाब भाई सहाब पापा आर्या कोने विटी मेरा दोस्त है पापा बिल्कुल नहीं उससे दोस्ती तोड़ दो क्यों पापा कुछ साल पहले हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे एक दूसरे में जान बस्ती थी बहुत अक्षे शंकर अभी तुमारी करियर की शुरुआत है और तुम्हें सरकार से इतना बड़ा प्रजेक्ट में दा कॉंग्रिचुलेशन्स थैंक्यू रमिश मेरा तो इंजीनियर बन गया खा खा मिठाई खा मसब बैंगलूरू छोड़ कर वापस आजा मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है जो मेरा है वो तेरा ही तो है आजा हम साथ में खुशी-खुशी रहेंगे या मेरे जिंदगी में और मेरे पढ़ाई में तुमने बहुत मदद किये लेकिन अब अगर में कुछ नहीं बन भाया तो मुझे लगेगा ये तुम्हारी बैज़ती है इसलिए मुझे लगता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए बैंगलूर में जाकर कोशिश करनी चाहिए इए बदमाश काम के लिए रुक रहा है या फिर कुछ और अरे या ऐसे कोई बात नहीं है देख रही हो न मा तेरे लिए लड़की भी मैं ही डूड़ूंगा और शादी भी मैं ही कराऊंगा वादा कर इदर तू मुझसे दूर जा रहा है और उधर मेरी बेहन मीरा भी मुझसे दूर है तो तू फिर से शुरू हो गया देख रही न भावी देखो तुम दोनों बाई बेहन को मैं भलक क्यों दूर करूंगा मीरा मेडिकल की पढ़ाही करना चाहती थी तो उसने तैयारी की मेरिट लिस्ट में उसका नाम भी आया मैंने उसे पढ़ने दिया गलत क्या दिया मैं बच्पन में मीरा के बगेर कभी नहीं रहा क्योंकि तू बैंगलूरू में है इसलिए तुछ पर विश्वास करके ही मैंने उसे वहां बेजा है तू बिल्कुल फिकर मत कर उसकी जिम्यदारी मेरी है मेरा प्यार सच्चा है और मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ सच में मैंने ये फैसला मिल्कुल भी जल्दबाजी में नहीं किया मैं सोच समझ कर ही तुम्हें ये बात बता रही हूँ मैं कल ही इस बारे में नरी सिम्ह से बात कर लेता हूँ भाईया को भी कुछ मत बताना मेरे एक्सेम सोचाने दो तुम्हें तो बताई है न उन्हें कितनी जल्दी गुसा आजाता है अगर वो नहीं माने तो मेरी बढ़ाई बंद करवा देंगी और मुझे सबरतस्ती घर वापस लेकर चले जाएंगे चीक है कल मैं किसी जरूरी काम से भैदराबाद जा रहा हूँ वापस लोटने में कुछ दिन तो लग जाएंगे अपना ख्याल रखना देर गाईश मान भव क्या हुआ आज के दिन भी इतने उदास है मीरा की बहुत यादा रही है मुझे उसके बिना हरते वहार बिल्कुल फीका लगता है पढ़ाई करने बाहर गई है तो आप इतने परिशान है जब शादी करके चली जाएगी तो क्या हाल होगा आपका नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा क्या मतलब है आपका? शादी नहीं करवाएंगे उसकी? करूँगा ना बिल्कुल करूँगा पर उसके लिए अपने ही गाउं का अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूड़ूँगा ताकि मीरा शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे कहां से ढूड़ेंगे ऐसा लड़का आप? क्यूं? हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है तनका पूरी चाही तो यह मंदरी से काम किया कर ये कौन सा तरीका? अपने माली को लूटता है क्या? आओ विश्वा ये फर्वरी के अकाउंट्स की किताबे हैं आप ही देख लीजिए इनका मन तो आज भी मीरा के ही पास है परिवर आप देख तो लेती माली तुमने चेक कर लिया ना विश्वा? आँ चेक कर लिया तुम पर हमें पूरा भरोसा है जाओ जी साब मैं चलता हूँ जोती? कौन है पूर्पर? मीरा मात करवा मीरा हाँ भया मैं ही हूँ कैसे हैं आप सब? हम सब तो ठीक है पर तू तो हमें बिल्कुल भोली ही गई कितने महीने हो गये तुझे देखे परसों में तुसे मिलने बैंगलोरू आ रहा हूँ मत आये भया पर क्यू? फिलहार मैं बैंगलोरू में नहीं हूँ तो फिर? मैं बाहर कैम्प में हूँ भया फिर तू हम सब से मिलने कब आएगी मीरा? कैम्प की वचे से एक चेके से दूसरी चेके जाना पड़ता है भया पक्का नहीं बता पाऊंगी कि कब आऊंगी इसके खत्म होने में 3-4 महिने और लग जाएंगे क्या कहा? 3-4 महिने और? हाँ भया एक बार खत्म हो जाएं तो मैं सीधा आपके पास घर ही आ जाओंगी भया अच्छा ठीक है फोन करके हाल चल बताती रहना जी भया मेरा कॉंग्रिचिलेशन्स मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी तुम्हारी तीसरा महिना चल रहा है तुम्हें यजमान लड़के का नाम अभी है डॉक्टर आपके परिवार के लिए अतियुत्तम सही होगा क्या चल रहा है यहाँ? देखिए न मीरा की और इस लड़के की कुंडली बिल्कुल बिल्कुल है मीरा की कुंडली मिलाने के लिए तुमसे किस ने गहा? डॉक्टर है वो किसने बताया? इसने? पढ़न जी उठिए उठिए यहां से ले जाईए यह सब लड़का अच्छा है कुछ भी हो जाए मैं अपनी बहन की शादी बाहर के लड़के से हर्गिस देखिए करूगा वो डॉक्टर है चाहे कोई भी हो मुझे इमांदार और मेहंदी लड़का इसी गाउं से चाहिए अब आपको इतना इमांदार लड़का कहां से मिलेगा? मैं उसे ढूटके खोपरी के कमाई के पैसे गिन लीजे न अभी नहीं विश्वा अब बस करो इस घर के लिए तुमने बहुत काम कर लिया साब कोई गलती होगे तो माफ कर देना कल से काम पर मताना भगवान के लिए मुझे ऐसा मत बोलिये साब आप मुझे लात मार के बाहर निकाल दीजी मैं फिर भी इस घर को छोड़ूँगा नहीं साब जाए मैं आपका नौकर बन के रहूँगा विश्वा ऐसा मत कहो आज से तुम इस घर के नौकर नहीं परिवार के सदसे हो मैं कुछ समझा नहीं तुम्हारी और मीरा की शादी हमने तै कर दी है साब जी हाँ विश्वा मा विश्वा हमारे सामने पला बढ़ा है और हमारी मीरा के लिए इससे बेहतर लड़का नहीं मिलेगा गले लग जाओ पाइ अच्छो होगा अगर आप शादी से पहले अगर एक बार मीरा से बात कर ले तो नहीं रहे वह खलत होगा वह क्यों भाई जब नसीमा ने अपने पूरे परिवार के सामने आपको मीरा कापती गोशित कर दिया तो प्रिजान ही गया है उस्फे पता भी नया ही चलेगा कि आप उससे मिले हो बाई भाई भाभी तो अजल में आई ही नहीं क्या मतलब इस वक्ट वो अजल में नहीं तो कां गही है और जा सकती है वो कां गही हो लिए हे जाके दी गटों में को हुई है हाँ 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 है है ये कर हाँ मेया विश्वा तुम यहाँ कैसे ये सब क्या है ये बात मेरे बाया को मत बताना विश्वा प्लीज मत बताना बाया रजिस्ट्रेशन कल सुबा दस बजे की लिए उसके बारे में तुम ने विश्वा क्या हुआ बात क्या है शापजी, मीरा हाँ, मीरा शंकर शंकर? हो तो रोब भाग है शापजी मीरा मेरी बहन है वो ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मेरा शरम से सर चुग जाए शंकर मेरा चिकरी दोस्त है वो मुझे चुखा नहीं देगा कभी नहीं शापजी, इस परिवाद मेरे बहुत असान है अगर आपको गलत लगता है, मैं जूप लगा हूँ तो मेरी, मेरी जीब कार देजी आप सापजी, सापजी, मेरा, मेरा प्रेगिनेंट है सापजी मेरा, आपको पता नहीं, उसने शंकर से शादी कर ली है मैं अपने किये हुए वादे को पूरे नहीं कर सका मुझे माफ करते हिश्वा आप क्यो माफी मांग रहे हैं साप आपके तो कोई गलती नहीं है चाहिए जो कुछ भी हो जाए मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगा मैं अभी भी आप से कह रहा हूँ मैं आपकी बहन से शादी करूँगा ये तुम क्या कह रहे है विश्वा अगर आप हाँ कहें तो मैं आपकी बहन जोती से शादी करने के लिए तयार हूँ इसे कहते हैं सचा दोस्त क्या हमारा परिवार एक दोखे बाज के साथ रिष्टा रखेगा अब ही तक मैंने तेरी हर बात मानी है पर इस पार तुझे मेरी बात मारनी होगी मेरी बात मान तूसे भोल जा गीता क्या तो आर्या से प्यार करती है अगर उससे प्यार करती है तो किसी और इंसान से शादी मत करना बेटा तुने अभी हा कह दिया पर सारी तैयारियां हो जाने के बाद उन्हें शर्मिता करके चली मत जाना सब के सामने उनका सिर जुक जाएगा गीता बस मा बचपन से उन्होंने मेरे लिए प्यार का एक महल बनाया और उस महल की मुझे राजकुमारी बना कर रखा वो दोस राजकुमारी के सामने नौकर बने रहे मैंने पूरी जिन्दगी जिस चीज़ पर हाथ रखा वो मुझे ला कर दी उन्होंने हमेशा अपनी बेटी की खुशी में ही अपनी खुशी ढूंडी जिसके बास प्यार करने वाला इतना अच्छा पिता हो उन्हें मैं दोगा कैसे दे सकती हूँ और वो भी अपने प्यार के लिए मा वो मेरे पापा ही है जिन्होंने मुझे तब से प्यार किया जब मैं शाय ठीक से पापा बोलना भी नहीं जानती थी मैं जीने का कोई मतलब नहीं अगर मैंने अपने पापा की दिल को चोट पहुचाए मैंने पहले भी कहा था आप भी कह रहे हूँ मैं अपने पापा की पसंद के लड़के से ही शाधि करूँगी उसके अलावा किसी से नहीं करूँगी मा दाधी है वह मेशन मुझ से कहती थी हम धान के मेरा पती एक राज कुमार में चौरी राम की तरह है नौ यह सब कोई जम्षी सही राज कुमार या शरी राम नहीं बनता। था राव है मुम शरी राम या यह बात का यह नहीं सिंद्गी है जलो गीता को लिखर आते हूं आपको गीता के बार में कैसे पता चला आरिया इतने सालों तक मैंने तुमसे बात चुपा कर रखी लेकिन अब उसे बताने का वक्त आ गया प्यवशों निस बताने के झाताने के सबस्ट проб Ridge प्यॵशों देलों प्यपघ गार श्युक्त आरे प्रर्ण आतानेakन उप्यू Advent कर को अबंद्ट्स्टबaboutर लेगा गारा पमोश का जिए थाए वे शिलिए आताने में गिता कहा चले गए जखने रही है डेता है जोड़े किसने में दोगा दिया था न आज उसने और उसके बेटे ने मिलकर किड्नैप कर लिया है बाई साब कहां पर है वो बैर कहां है तू कहां निकल कहां वो कहां वो कि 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 अूइ civ कि अबाइ जूम सुने ड कि अुडराण ठाल र कंच मिया जुडराण बृटक ुडर्ण कि आ'S rock कि कि अ अबाइ बुडराण अखर अब हुड्यान हुछ झाल दो ठाल झाल प्रूचर रहु पहुशर जब है रहु जब बहु वहुशर जब दो खाज है क्या आप थक गए आप कोई बात बता आपकी बेटी गीता को मैंने किर्नाद ने किया आपकोदी देख लीशे आपकोदी देख लीशे आप चौक क्यों गए, उन्होंने ये फैसला किया, और उन्हें सच का पता चल गया, आपको वो सच नहीं जानना, जो किसी को नहीं पता, इरा प्यार सच्चा है, ये सच है कि मैं शंकर को बहुत चाहती हूं भाईया, शंकर? जी भाईया, इनका नाम और आपका नाम एक ही है, शंकर, डॉक्टर शंकर, भाईया, एकाउंट्स तो मैच ही नहीं हो रहे हैं, मुझे डर है कहीं हम पकड़े ना जाएं, अरे रुख जा मैं बताता हूं कि अकाउंट्स कैसे बराबर करने हैं, शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे हैं, कहां से धूनेंगे आप ऐसा लड़का, हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं हैं, क्या रहे हैं, वहेश, तनका पूरी चाहिए तो हिमानदार इसे काम किया कर, अपने माली को लूटने चला, ये कौनसे तरीका है, ये फरवरी की अकाउंट्स की किताबी हैं, विश्वा हमें तुम्हारे उपर पूरा बरुस है, जाओ, क्या कहा, तीन चार महीने और, जी बहिया, ठीक है मीरा, फोन करके हल चाल बताती रहना, जी बहिया, मीरा, कॉंग्रिचूलेशन्स, अब क्या करेंगे, मुझे ये बच्चा चाहिए, हलो, हलो, मीरा है क्या, हाँ है, एक मिनिट, उसे बलाती हूँ, हलो बहिया, क्या हुआ, इतने दिनों तक तुमने मुझे फोन नहीं किया, बहिया, वो ऐसे ही, वैसे ही, सब ठीक तो है न, जी बहिया, कोई परिशानी हो तो, बहिया, आप आराम से काम ख़द्म करके आईए, यहां सब कुछ ठीक है, ठीक है, वो जरूर कुछ परिशानी में है, और मुझे से छुपा रही है, भाई, खोपर का पैसा, कितना रखू मैं, कुछ भी हो जाए, मैं अपनी बहन की शादी बाहर वाले से नहीं करूगा, मेरी बहन मीरा की शादी तुमसे होगी, गले लगा, शे, मुझे से बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे पहले ही नर्शिमा से बात करनी जाही थी, भाया पर, अभी तुम चुपराव मीरा, तुम दोनों इसी वक्त मेरे साथ कहाँ चल रहे हो, भाई, भावी दोजल में आई ही नहीं, ए, देख तो आटा में कौन आया है, हाँ, विश्वा, ये सब क्या है, भगबान के लिए ये बात, भाईया को मत बताना, पर तेरे भाई ने तो तेरी शादी मेरे साथ तै की थी न, जी, क्या बोल रहे हो तुम, तुमारी शादी मुझ से होनी है, हमारे घर के नौकर हो तुम, मुझसे शादी करने का ख्याल तुम्हारे मन में आया भी कैसे मैं डॉक्टर शंकर से बहुत प्यार करती हूँ और उनसे मेरी शादी भी हो चुकी है एक्स्क्यूज मी, रोकिये ब्लीज क्या हुआ शंकर? सर, मीरा को अकेले लगेज पैक करने में परिशानी होगी मैं उसकी मदद कर देता हूँ सौरी शंकर, टेंशन में ये बात मैं भूल लिया था कोई बात नहीं सर, मैं चला जाओंगा मेरे रास्ते में चलाएगा, मैं उससे खत्म कर दूँगा मीरा अरे बाप्रे, मीरा ये होस्टल की चाब यहीं भूल गई मैं, होस्टल दर बापा चलो अरामसे मीरा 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 अरे पुआ होस्टल मैई को यारा है चलो भागते हैं चलो कि मिरा किसे कि यह सब शंकर मिरा क्या वह मुझे मता यह सब किस ने किया विश्वा विश्वा मैं बच्छे को बच ले लिए मैं बचा लूँगा मिरा बचा लूँगा माउनार कि मुझे माफ कर देंगा यृ शेल हों啊 इसें जोनक करेंगा मैकाए। ना कर देंगा बच्छे कênio करेंगा माफ कर देंगा यृ कि मैं हुद्ॉद कुछ नहीं हुआ है मीरा। तरौ olmaz बहुत व्सवा 2 सेवन मंस प्री मेच्चुड बेबी मीरा मेच्चुड बेबी राई पक्का मर गया होगा काफे भीर कठी होगी है चलो यहां से चलते हैं एक्सिडंट के बाद आप सडक पर बेहोश मिले चार लोगों ने आपको हॉस्पिटल में एडमिट किया इस बात को तकरीबन चार हफते वोच चुके हैं अब चार हफते से ट्रांस कुमा में थे चार है अगर उस दिन मैंने नर्सिम्हा को सच बता दिया होता तो तो कभी अनाथ नहीं होता पर अगर अगर मैंने उसे सच बताया तो उसकी बेहन विद्वा हो जाएगी ये सच किसी को पता नहीं चलना चाहिए ये सच बता है मेरे आशू उसे, तुम्हारी आखों में अगर आशू आते हैं, तो आज की बाद मैं कभी नहीं रूँगा, तेरे चेहरे पर मुझे हमेशा हसी दिखने चाहिए, आज की बाद मैं तेरे लिए ही जीओंगा बस, आज की बाद मैं ह करमों मैं तो हुँआख पर मा हुआए, क्वार रभ्षू एड़गा जहोह, बाद में मी line ौट बाद मा आते हैं, जूए तो आत्मा यंध Nahum मैं झाहिए, कॉआए, कॉआख चॉए, कॉआए, जुआ भाद मैं unacceptable ... झाल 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 अगर कोई पास भी आ तो मैं इसे मार दूगा मेरे बेटी को कुछ बत कर दा सारी गलती मेरी है मेरी है आग झाल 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 कर दो कर दो प्रग्जा शांकार प्रग्जा शांकार मैं इसे मार दूगा तेरी वज़ा से मैंने अपनी बेहन को अपनी आँखों के सामने मरते हुए देखा यह तो उसे अपनी बेहन मांता उसके पेट में पल रहे बच्चे को मारने की हिम्मत तुझे कैसे हुई जिसे अपने परिवार के साथ रहकर जिंदगी की हर खोशियां जीनी चाहिए थी उसे तुने अनाथ बना दिया वो अपने भाई से माफी मांगना चाहती थी सिर्फ तेरी बज़ा से नहीं मांग पाई बहुत दर्द सहे उसने भाई उसे कहना कि मुझे माफ कर दे झाहती भाई असे भाई में जया है झाहती बहुत झाहती राई भी कहती राई भाई दिया अन्हर होग भाई बहुत जिए बहुत जया पनावान जो गलती उस वक्त की अब वही गलती मैं दुबारा नहीं करना चाहता हूँ तुम्हारी बीटी मैं यहां आपकी बेटी को भगाने नहीं आया था बस आपको ये बताने आया था कि मेरे पापा धोके बास नहीं है एक सच्छे दोस्त है शंकर कि बास बास आपको ये लाँ आपको ये बास तुम्हास आपको ये ऑापको ये उच्छे लाँ झाल, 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 झाल